दो सांस बहुए थी, कार्तिक मास आया, तो सांस बोली, मैं कार्तिक स्नान के लिए तीर्थ जाना चाहती हूँ, बहु बोली, मैं भी चलूँगी, सांस बोली, तु अभी छोटी है, अभी मुझे जाने दे, सांसु तीर्थ गई, तो बहु कुमार के से 33 कुंडे ले आई, रोज एक कुंडा भर कर रखती, उधर गंगा में सांसु जी की नत गिर गई, बहु कुंडे में नहाती हुई बोली, सांसु नहावे, उंडे में में नहाव कुंडे, इतने में गंगा की धारा कुंडे में आ ग बहु ने नत पहचान ली और अपने नात में पहन ली। महिना पूरा हुआ, सासु जी आई बहु सामे लेने लगी, तो सास नत देख बोली, तू यह कहा से लाई तो बहु बोली, यह तो मेरे कुंडे में गंगा की धारा के साथ आ गई। अब सास बोली, मुझे ब्राह्मन भ उपर गए तो देखा सारे कुंडे सोने के हो गए। वैसा सब को देना, एक इल्ली और घोंड था, इल्ली बोली आओ घोंड कार्तिक स्नान करे, घोंड बोला तू ही कार्तिक स्नान कर ले, मैं तो नहीं करूंगा, बाद में इल्ली तो राजा की लड़की के पल्ले के लगकर कार्तिक स्नान करती, घोंड ने कार्तिक स्नान नहीं क दोनों मर गए, बाद में इल्ली के कार्तिक स्नान के पुन्य के कारण राजा के घर जन्म हुआ और घोन राजा के घर गधा बन गया, राजा ने बेटी के विवाह का सावा निकाला, बेटी ससुराल जाने लगी, तो उसने अपनी पाल की रुकवाई, और राजा से कहा, यह ग पहुचने पर गधे को महल के नीचे बांध दिया, जब लड़की नीचे उतरती, तो तो गधा कहता, मुझे पानी पिला दे, तब लड़की ने कहा, मैंने पहले ही कहा था, कार्तिक स्नान कर ले, पर तूने कहा था, मैं तो बाजरा खौऊगा, और ठंडा, ठंठा पानी प तू भी कार्तिक नहा ले, पर वह नहीं नहाया, मैं कार्तिक स्नान के पुन्य से राजा के घर लड़की हुई, और आपके घर में राजपाठ कर रही हूँ, तब राजा ने कहा, कि कार्तिक स्नान का इतना पुन्य है, तो हम दोनों जोढ़े से नहाएगे, राजा ने अत्यंत प्रसंद मन से कार्तिक स्नान कर दोनों ने दान, पुन्य किया, और सारी नगरी में कहलवादिया, कि सब कार्तिक स्नान कर नहाया हुआ, पानी घुन पे डालेगे, जिससे घुन की मोक्ष हुई, हे, कार्तिक, भगवान, विश्नु भगवान, जैसा पत्वारी माता की कहानी, एक बार पत्वारी माता पाल और विनायक जी में जग्धा हो गया, सब आपस में स्वयम को बध्धा बताने लगे, इतने में एक ब्राहमण का लड़्च का आया, पाल, पत्वारी, जरेनिय, गजानंद जी ने उसे रोका और कहा, लड़के रुख ज और हमारा न्यायकर, लड़का बोला, मैं कल वापस आऊंगा, तब न्यायकरूंगा, घर आकर लड़के ने मां से कहा, मां मुझे कल पाल, पत्वारी माता, विनायक जी का न्याय चुकाना है, तो मां ने कहा, बेटा सब को बध्धा बता देना, दुसरे दिन लड़का वहा पत्वारी माता, आप सबसे बध्धी हो, क्योंकि कितने भी तीर्थ, धर्म, ध्यान कर ले, पर आपकी पूजा किये बिना, उनका कार्य पूर्ण नहीं होता, आप जीवित को भी तारती हैं, और मरने के बाद भी उध्धार करती हैं, पत्वारी माता, पत की धरानी, आप बढ़े हो, और पाल माता, पत्वारी माता, स्विंग बिनायक जी, भगवान लड़के की चतुराई से प्रसन्न हो गए, और बोले, लड़के तुमने तो हम सबको ही बध्धा कर दिया, उसको सुखी रहने का आशीरवाद दिया, और जौके दाने उसके अंगोचे में डाल दिया, मा ने अंगोचा उठाया, तो उसमें से हीरे मोती बिखर गए, तो मा बोली, बेटा न्याय करके क्या लाया है, लड़के अचका बोला, मा कोने में जों पढधा देख ले, मा वहां गई, देखा हीरे मोती का धेर लगा है, हीरे मोती जगमगा रहे, मा अत्यधि प्रसन्न हो गई, मा ने बेटे को बुलाया और कहा, बेटा, आज तो पाल माता, पत्वारी माता, विनायक जी, भगवान आज तो हम पर प्रसन्न हुए हैं, मा बेटे बहुत प्रसन्न हुए